कभी पिता घर चलाने के लिए बेचते थे समोसे अब बीटी है बॉलिवुड सेलिब्रिटी बॉलिवुड सिंग नेहा का कड़प किसी पहचान की मोहताच नहीं है वहाँ आज बॉलिवुड की पॉपुल असंगल बन गई हैं उन्होंने एक से बढ़कर एक हिट गाने गाये हैं बता दें की एक टीवी टानल पर चल रहे सगंग रियलीटी शो की जज करने की जिम में दारी नेहा को मिली है शो के दोरान जब एक बच्ची ने अपनी फेमली बाक्ग्राउंड के बारे में बताया तो ककर रो पड़ी और रोते हुए बोली की मैं जब छुटी थी तो मेरी फेमली की हालत भी ठीक नहीं थी जिस स्कूल में मेरी बेहन सोनू ककर पड़ती थी वहां मेरे पापा समो से बेचा करते थे पड़िये बिजन गाने वाली लड़के कैसे बन गई बॉलिवुड की टॉप सिंगर नेहा का जन मुत्रा खंड के रिशिकेश में 6 जून 1988 को हुआ था उनकी मा का नाम निती और पिता का नाम रिशिकेश ककर है नेहा ने सिर्फ चार साल की उम्र में ही गाना शुरू कर दिया था वे अपनी बड़ी बेहन सोनू ककर के साथ देवी जागरन और माता की चौकी मे भजरन गाया करती थी बाद में नेहा अपनी बेहन और फैमली के साथ दिली में शिफ्ट हो गई यहीं उन्होंने अपनी शुरू आती पढ़ाई न्यू होली पाबलिक स्कूल से पूरी की नेहा ने स्कूल में पढ़ाई के दौरान ही इंडियन आइडल में हिसा लेने का पहुची थी हालाकि वे खिताब नहीं जीत पाई थी इसके बाद नेहा ने सन 2008 में खुद का एलबल नेहा था रॉक स्टार लॉंच किया नेहा का पहला हिट सौंड था सेकेंगान जावानी कॉक्टेल लेकिन वे मशहूर हुई यारिया फिल्म के गाने सनी सनी से हाई बेहन दोनों बॉलिवुड में नेहा की बेहन भी बॉलिवुड सिंगा हैं वह भी बपूजी जाराधीरे चलो जैसे कई फैमिस गाने गा चुकी हैं स्टार बनने के बाद भी सोनू और नेहा एक साथ जागुरन और माता की चौकी का हिस्सा बन चुकी हैं नेहा के भाई टोनी कक कड़ के साथ देवी जागुरन और माता की चौकी में भजर्न गाया करती थी नेहा ने स्कूल में पढ़ाई के दोरान ही इंडियन आइडल में हिस्सा लेने का मौका मिला जब वे इस शो का हिस्सा बनी तब उनकी एज महज 18 साल थी नेहा ने सन 2008 में खुद का इलबल नेहा वह भी बपूजी जारा धीरे चलो जैसे कई फेहमिस गाने गाच की हैं